स्टार्ट। आज की वीडियो ये आप जो देख रहे हैं डायग्राम, ये automatic battery charging make आप बना सकते हैं ऑटोमेटिक चार्जर। तो आप बैटरी यूज़ कर सकते हैं इसमें 60 एच से लेकर 220 एच बैटरी चार्जर आप यूज़ कर सकते हैं। इसे बैटरी चार्जिंग बना के आप 60 एच से लेकर 220 एच तक बैटरी यूज़ करके आप इसे चार्जिंग करवा सकते हैं। तो ऑटोमेटिक चार्जिंग रहेगा ये ये मैनुअल नहीं है, ये फुल्ली ऑटोमेटिक चार्जिंग बनने वाली है। तो ऑटोमेटिक चार्जिंग के लिए आप देखेंगे तो मैंने ये सैनवेव पर डिज़ाइन किया है। तो सैनवेव किस तरह चार्जिंग करती है उसी तरह इसको मैंने डिज़ाइन किया हूँ, तो आप लोग देख लें। तो इसमें मेन ट्रांसफार्मर जो यूज़ होगा वो आठ वोल्ट का ट्रांसफार्मर रहेगा जो सैनवेव में यूज़ होता है। तो आप वो ट्रांसफार्मर किसी इन्वर्टर का निकाल के जिसके पीसीबी आपको खड़ा मिले उसकी ट्रांसफार्मर आप यूज़ करके इस, उसे बैटरी चार्जर बना सकते हैं आप। तो ये मेरा मेन ट्रांसफार्मर है जो कि बड़ा वाला ट्रांसफार्मर होगा, जो सैनवेव इन्वर्टर में ट्रांसफार्मर में यूज़ होता है वही यूज़ होगा। तो इसमें दो देखेंगे आप ये डायग्राम, ये दो मॉसफेट यूज़ हुआ हुआ है। आपको इसके जगह चार मॉसफेट यूज़ करना है, क्योंकि ये मैंने ये डायग्राम बनाने के लिए आप लोगों को दिखाने के लिए ये मैंने दो मॉसफेट यूज़ किया हूँ। तो ये दो मॉसफेट है, तो हार्ड क्वालिटी क्वालिटी के मॉसफेट यूज़ करें। और दो चैनल पर मॉसफेट पर मॉसफेट लगा रहता है सनवे में, तो मैंने वो नहीं यूज़ किया, उसकी जगह एक डायड यूज़ कर लिया। तो डायड डायड इसलिए यूज़ किया कि क्योंकि आ, हम लोग को इसे सनवे में तब्दील नहीं करना है, इसे आपको बैटरी चार्जर में बनाना है। तो बैटरी चार्जर के लिए आप डायड यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बनाना है सनवेव इन्वर्टर तो इसमें आप मॉसफेट यूज़ करें। तो इसमें आपको बनाना है बैटरी चार्जर, तो बैटरी चार्जर के लिए आप दो डायड यूज़ करें। तो डायड आप हाई क्वालिटी की यूज़ करें। अगर आप लोकल और या कम एम्पियर का डायड यूज़ कर लेते हैं तो उस केस में हमारा ये डायड आपका उड़ जाएगा। तो इसमें आपको सावधानी ये भी रखना है कि इसमें ड्राइवर ऐसी यूज़ होने वाली है, तो आपको मॉसफेट हाई क्वालिटी की लगानी है। आपको ये ध्यान देने वाली बात है इसमें, ये देख लें आप। तो आप एक देखेंगे ये ये देख लें आप, मॉसफेट पर गेट पर स्विचिंग होती है। तो मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ साइनवेव इन्वर्टर चार्जिंग किस तरह करती है। तो आज मैं इसकी डायग्राम लेकर आ गया हूँ, तो आप लोग इसे देख के बना सकते हैं। तो आप लोग देख लें ये साइनवेव इन्वर्टर की ये डायग्राम है, तो इसे आप यूज़ करके बैटरी चार्जर बना सकते हैं। तो साइनवेव इन्वर्टर में स्विचिंग होती है गेट पर, दो चैनल पर, ड्रेन चैनल पर, जिस साइड आपकी नेगेटिव वायर लगती है उस साइड पर स्विचिंग होती है, पॉजिटिव पर स्विचिंग नहीं होती है। तो इस तरह आप उसे डायरेक्ट यूज़ कर लें पॉजिटिव चैनल के यहाँ पर, तो यूज़ करके इसे आप बैटरी चार्जर बना सकते हैं। और तो बहुत ही यूज़फुल ये बैटरी चार्जर रहने वाली है। देख लें आप, ये मॉसफेट पर गेट पर स्विचिंग होगी तो स्विचिंग के लिए एक ड्राइवर ऐसी यूज़ होगा। तो ड्राइवर ऐसी हमारे पास ये देख रहे हैं, तो मैं ये कौन सी ड्राइवर ऐसी यूज़ नहीं किया हूँ, तो मैं ड्राइवर ऐसी की डायग्राम दे चुका हूँ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाए, वो वीडियो आप लोग को आप लोग को प्रोवाइड हो जाएगी। तो आप किस तरह ड्राइवर आईसी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें दो ड्राइवर आईसी यूज़ कर सकते हैं आप, एक है चालीस बिरासी और एक है तिहत्तर बानवे या तिहत्तर नब्बे, ये दो ड्राइवर आईसी आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें माइक्रो कंट्रोलर यूज़ होने वाली है, ये आप देख लें। इसमें आप लोग सोचेंगे माइक्रो कंट्रोलर यूज़ नहीं होगी, तो नहीं, ऐसा नहीं है। तो इसमें आपको माइक्रो कंट्रोलर यूज़ करना है क्योंकि ये automatic battery charger बनने वाली है। तो ऑटोमेटिक के लिए आप माइक्रो कंट्रोलर यूज़ करें। तो माइक्रो कंट्रोलर किस कंपनी की आप यूज़ करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। तो आप माइक्रो कंट्रोलर देखेंगे इसमें, तो माइक्रोटेक की सानवे मॉडल आती है चौबीस गुने सात, वो मॉडल की माइक्रो कंट्रोलर यूज़ करनी है आपको। बीस पिन के माइक्रो कंट्रोलर यूज़ होती है, फ्री स्केल कंपनी है उसकी। और माइक्रो कंट्रोलर का आप नंबर जो देखेंगे, ये देख लें आप, ये देख लें, ये नंबर है इसकी माइक्रो कंट्रोलर की। ये देख लें आप, इसमें बीस पिन की माइक्रो कंट्रोलर है। तो आप लोग सोचेंगे हर पिन इसकी यूज़ होगी, तो इसमें हर पिन यूज़ नहीं होगी। जो यूज़फुल इसमें पिन है वो आपको यूज़ करके इस बैटरी चार्जर बनाना है। तो कौन सी इसमें इम्पोर्टेंट पिन है वो मैं आपको डिस्कस कर देता हूँ। तो देखें, ये पिन नंबर एक और दो है, वो इसकी मेन है। जहाँ पर पिन नंबर एक है रीसेट है, इस पर आपको अठहत्तर जीरो पाँच से पाँच वोल्ट देना है एक रेजिस्टेंस के थ्रू। ये टू पॉइंट टू के की रेजिस्टेंस रहेगी और पिन नंबर एक पर ही जीरो क्रॉस सेंस है। तो इस कंट्रोलर आईसी की मैंने डाटा शीट दे दिया हूँ, आप वीडियो के प्लेलिस्ट में जाएँ, वो वीडियो आप लोग को प्रोवाइड हो जाएगी जो को जो कि आप लोग को यूज़फुल रहने वाली है। आप वो वीडियो देख लें, उसके बाद ये माइक्रो कंट्रोलर आप यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही जानकारी वाली वो वीडियो है, आप उस वीडियो को ज़रूर देखें तो आप लोगों को पता चल जाएगा इस माइक्रो कंट्रोलर को किस तरह यूज़ करना है। तो इसे यूज़ करना आसान है, तो मैं इसलिए ये माइक्रो कंट्रोलर यूज़ कर, कर लिया। तो पी आई सी सोलह बहत्तर यूज़ करेंगे, उसमें आपको क्रिस्टल का लफड़ा है और कुछ लगानी पड़ती है उसमें, जो कि आप सही से वर्क भी नहीं कर सकते हैं। इसमें बीस पिन है, पिन की पिन भी कम है इसमें, और कम पिन यूज़ करके इसे आप बैटरी चार्जर यूज़ कर सकते हैं। तो चलें आप इसे पिन नंबर एक पर, पिन पिन नंबर एक पर पाँच वोल्ट रहने वाली है, जो कि एक रेजिस्टेंस के थ्रू देनी है। और पिन नंबर दो देखेंगे, इसमें एक रेजिस्टेंस लगी हुई है, ये भी पाँच वोल्ट के लिए है। अगर आप चाहें यहाँ पर एक फ़ैन यूज़ कर सकते हैं, तो ये साइनवेव इन्वर्टर की चार्जिंग की जैसी इसकी वर्किंग है, तो आप फ़ैन ज़रूर यूज़ करें। अगर फ़ैन नहीं यूज़ करते हैं तो आपका मॉसफेट ये बंद हो जाएगा। तो पिन नंबर दो है वो फ़ैन के लिए है। पिन नंबर तीन इसकी वी सी सी सप्लाई है, जो कि डायरेक्ट पाँच वोल्ट इनपुट आती है अठहत्तर जीरो पाँच से, वो देनी है आपको। आप पिन नंबर चार है वो ग्राउंड रहेगा। तो ये देख लें, इसमें मेन पिन है इसका, और इसमें पिन नंबर सात आठ ये ड्राइव निकलेगी जिससे ये चार्ज करेगा। उन्नीस बीस से ड्राइव निकलती है, तो सानवे इन्वर्टर की ये माइक्रो कंट्रोलर है, तो चार चैनल के लिए निकलती है। तो मैंने दो यूज़ किया हूँ क्योंकि दो चैनल पर यूज स्विचिंग होती है और दो चैनल ऑफ रहता है। तो दो चैनल के लिए ड्राइव आईसी पर डायरेक्ट जाती है, देख लें आप।
ये पिन नंबर सात आठ से डायरेक्ट निकल के डबल आई पर इनपुट जाती है, जो कि ये दो चैनल पर स्विचिंग करवाती है, जिससे हमारा ये बैटरी चार्ज होता है। तो पिन नंबर दस इसकी यूज़ करनी है। पिन नंबर दस पर बैटरी लेवल सेंस है। अगर आप पिन नंबर दस यूज़ नहीं करते हैं तो ये हमारा बैटरी चार्जिंग कट ऑफ नहीं होगा। चौदह पॉइंट चार पर जो कट ऑफ होती है बैटरी वोल्टेज के लिहाज से कट ऑफ आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप प्रीसेट भी लगा कर के यूज़ कर सकते हैं। आप कितनी इसकी कटिंग रखनी है बैटरी की, बैटरी के लिहाज से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। पिन नंबर दस दस जो आप देख रहे हैं वो बैटरी लेवल सेंस है, जो कि डायरेक्ट इनपुट से कनेक्ट होगी, जो कि ये आप ये देख रहे हैं यहाँ कनेक्ट कर देनी है आपको। ये वाली पिन यहाँ कनेक्ट कर देनी है आपको, ये डायरेक्ट एक रेजिस्टेंस पे यूज़ करके, जो कि ये बैटरी कट ऑफ करेगा। और इसको आप यूज़ कर सकते हैं साठ एच बैटरी से लेकर दो सौ बीस ए एच। बहुत ही यूज़फुल ये रहने वाली है। तो मैं भी इसे बनाकर यूज़ किया हूँ, बहुत अच्छी वर्किंग करती है ये। तो आप लोग भी यूज़ करें। तो मैं आप लोग के लिए ये वीडियो बनाया हूँ, तो आप लोग देख लें। पिन नंबर दस यूज़ करना है। उसके बाद आपको यूज़ करना है इसमें पिन नंबर पंद्रह, जो कि एलईडी लगी रहेगी हमारी। आप जो चार्जर बनाएंगे उसमें एक एलईडी लगेगी जो कि ब्लैंक करेगी। अगर ब्लैंक कर रहा है उस केस में हमारा ये बैटरी चार्ज कर रहा है। अगर ब्लैंकिंग स्टॉप हो जाती है तो उस केस में हमारा ये स्टॉपिंग होने के केस में ये हमारा माइक्रो कंट्रोलर बैटरी को कट ऑफ कर देगा, तो यह हमारा सिस्टम बैटरी चार्जिंग फुल हो जाएगी। तो ऑटोमेटिक चार्जर इसी तरह आप बना सकते हैं। और पिन नंबर अठारह है वो मेन सेंस है। आप सोचेंगे इसमें डायरेक्ट बारह वोल्ट कनेक्ट करके ये बैटरी चार्जिंग करने लगेगी, तो ऐसा नहीं है। तो इसमें आप सेंसिंग ट्रांसफार्मर यूज़ करना है, जो कि ये है, ये सेंसिंग ट्रांसफार्मर। अगर मैं पूरा बताने जा रहा हूँ तो पूरा बताऊँगा तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो कुछ जो इम्पोर्टेंट चीज़ है इसमें वो, वो मैं आपको आज बता देता हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो पार्ट वन रहने वाली है, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं पार्ट टू में इसकी इस तरफ की ये सेक्शन देख रहे हैं आप, इस सेक्शन पर मैं बनाने वाला हूँ पार्ट टू में। पार्ट वन ये माइक्रो कंट्रोलर सेक्शन पर रहेगी, किस तरह वर्किंग करती है, और ये मेन ट्रांसफार्मर पर रहने वाली है। तो आप लोग सोचेंगे इसकी डाटा मांगेंगे, तो वीडियो को अंत तक देखें, मैं ये डाटा आपको दे दूंगा। तो देख लें आप पिन नंबर अठारह मेन सेंस है, तो इसी तरह इसका वर्किंग है। तो आप डाटा देखेंगे इसकी, आप सोचेंगे इसमें आप रिले यूज़ करें, तो ऐसा नहीं है, रिले नहीं यूज़ करना आपको, आपको डायरेक्ट 220 वोल्ट इनपुट दे देनी है। एक फ्यूज़ लगाना है और डायरेक्ट एक मेंस कॉर्ड यूज़ करके इसे आप डायरेक्ट इनपुट दे सकते हैं। और जैसे ही इनपुट देंगे ये हमारा सामने से एलईडी ब्लैंकिंग स्टार्ट हो जाएगी, तो उस केस में हमारा ये बैटरी चार्ज करने लगेगा। तो मैं तो ये ट्रांसफार्मर देख रहे हैं, तो ये ट्रांसफार्मर में आप डायरेक्ट इनपुट देना है, जो कि ये चार्जिंग करना स्टार्ट कर देगी।
तो आप लोग को ये ट्रांसफार्मर का डाटा आप लोग को चाहिए तो वो डाटा मैं आप लोग को प्रोवाइड कर देता हूँ। तो डाटा के लिए देखेंगे, ये हमारा प्राइमरी सेक्शन है। तो प्राइमरी सेक्शन में आप देखेंगे ये इसमें कितनी इंच की बॉबिन लगेगी और कितने नंबर कोड में ये बनने वाली है। तो ये देख लें, इसमें जो आपको बनाना है तो ये डाटा देख लें, चार नंबर कोड है और तीन इंच इसकी बॉबिन स्ट्रैक रहने वाली है। इसकी स्ट्रैक जो है तीन इंच है, चार नंबर कोड में बनेगी। तो इसकी टर्न देखेंगे आप, जिस जिस साइड आप 230 वोल्ट कनेक्ट करेंगे उस साइड आपको तीन सौ पचासी टर्न मारना है और उन्नीस नंबर तार यूज़ करके इसमें आपको टर्न मारना है। और प्राइमरी सेक्शन में देखेंगे तो ये बारह टर्न मारना है, जो कि आठ वोल्ट के लिए रहने वाली है। और इसमें बारह नंबर तीन तार यूज़ करके एक साथ आपको टर्न मारनी है। बारह नंबर की तीन तार एक साथ टर्न लेकर टर्न मारनी है, इसमें बारह number H W G use होने वाली है। तो ये देख लें आप, इसकी पूरी डायग्राम देख लें आप। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें तो आप लोगों को पता चल जाएगा किस तरह इसकी वर्किंग है। तो नेक्स्ट वीडियो ये सेक्शन पर रहने वाली है, जो कि मेन सेंस है, और इसमें एक चार्जिंग कंट्रोलर सेंस भी सेंस होता है, जो आप इस कंट्रोलर पर सेंस देना है, जो कि L N three five eight से कनेक्ट हो। तो वो डायग्राम मैं बना के देखा दे दूँगा। तो आज आप यहाँ तक सेक्शन कंप्लीट कंप्लीट कर लें आप, तो आप लोगों को पता चल जाएगा ये चार्जिंग किस तरह वर्किंग करती है। तो नेक्स्ट सेक्शन में आप देखेंगे मेन सेंस और चार्जिंग कंट्रोलर सेंस, ये दो सेक्शन मैं आपको वीडियो बना के अपलोड करके दे दूँगा, जो, जो आप लोग के लिए यूज़फुल रहने वाली है। तो मेरी वीडियो कैसे लगी कमेंट करके बताएं। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है, मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thank you.